कि है एलो वाडी कैसे आप लोग सागत है मेरे यूट्यू चनल में इस वीडियो में मैं समझूंगा और हम सब समझेंगे विंग वाल एंड रिटरन वाल क्या होते हैं विंग हो और क्या होते हैं रिटरन वाल के ये मैंने जाएंगे और यह हमारा ड्रोइंग 1 है और यह हमारा ड्रोइंग 2 है तो मेरा टपिक है विंग वाल और रिटान वाल यह जो यहां पेसे ट्रेपड होते हैं और यह इस पार्ट को हम लोग बोलते हैं विंग वाल और यह जो यहां से इधर चला जाता है इसको बोलते है रिटर्न वाल ठीक है सेकेंड के है जब आप यह बॉक्स क्लॉपट बनाते हैं तो आपने इस तरह से भी देखा हुआ कि यह दोनों इस तरह से सीधे चला जाते हैं इस में यह हमारा एलाइमेंग्स होता है जैसे यह रैल वैलेट ट्राइक के है सेंटर टू सेंटर लाइन शू ठीक है इसमें इसमेंबी आपको रिटर्रण 2 ज़ता है यह घ्राइवर लो हाइट सब्वे ठीक है या अगर मैं यहां पे गर मैं ब्रीज बनाता हूं तो ब्रीज में मौस्टली आपको विंग वाल मिलते हैं ठीक है और एलेचेस में आपको रिटान वाल मिलते हैं तो ये भी हमारा एक रिटान वाल हो जाता है ठीक है ये विंग वाल इसको बोलते ह है इसमें और यह दो हमारा वाल हो गया है और यह इसका युस इसका है थीकिए तो यह हमारा वींग वाल औ। ऑर रिटोन वाल तो और इसमें डिप में जाता हूं कर मैं सक उसक्रॉष्यक्र हों तो क्रॉष्यम सेक्षन होते हैंve इस तो ग्या है then second phase हमारा inclined होते है और यह इस तरह से हमारा raft होता है और इसके सीधे में यहां पर की होता है यह portion हमारा की हो जाता है यह हमारा raft हो जाता है और यह वाल हो जाता है ठीक है और इसका मान के चली कि 700 का की है राफ्ट भी हमारा 700 का है टॉप में हमारा 300 है और यह भी हमारा क्योंकि यह हमारा 700 होगा ठीक है तो इस तरह से से हो जाता है अगर मैं इसका ऐलिवेशन की बात करूं तो बॉक्स क्लोवट का यह जो पॉइंट है यह वाला यह वाला का मैंने यहाँ पे एक लाइन दिखा दिया इधर हमारा बॉक्स हो गया है विंग वाल जो आता है इस तरह से आता है और यहाँ पे बेड लेवल से यह एक मीटर यह हमारा बेड लेवल हो गया वान मीटर हाइट पर होता है ठीक है इस तरह से आपका जो एलिवेशन होता है यह विंग वाल का होता है रिटर्न वाल आपको पूरा अगर रिटर्न वाल का एलिवेशन हम लोग देखते हैं यह हमारा बॉक्स हो ग